दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप लोगों के साथ किए गए चैट को हाइड कर सकते हो, छुपा सकते हो पासवर्ड के साथ, एक secret code के साथ। तो दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो, जैसे ही मैं WhatsApp को ओपन करके इस सर्च वाले आइकन पे टैप करता हूँ और यहाँ पे एक secret code यानी कि पासवर्ड टाइप करता हूँ, जो पासवर्ड की केवल मुझे पता है। तो पासवर्ड टाइप करने के बाद, secret code टाइप करने के बाद, जो कि मुझे केवल पता है, यहाँ पे लॉक्ड चैट दिखाई देता है। और जैसे ही मैं इस पे टैप करता हूँ, मैंने केवल पासवर्ड को टाइप करके, जो कि केवल मुझे पता था, लॉक्ड चैट, हाइड किए हुए चैट देख सकता हूँ, उनको पढ़ सकता हूँ। इस तरीके से आप भी अपने प्राइवेट चैट्स को हाइड कर सकते हो पासवर्ड के साथ, secret code के साथ। अब ये मैंने कैसे किया, इसे जानने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो दोस्तों, आपको सबसे पहले करना क्या है, जिस भी पर्सन के चैट को हाइड करना चाहते हो पासवर्ड के साथ, उस पर्सन के चैट को ओपन कर लेना है। मान लो ये मेरा कॉलेज का फ्रेंड है, इसके साथ जो भी चैट है उसको मैं हाइड करना चाहता हूँ पासवर्ड के साथ। तो सबसे पहले मैंने इसका चैट ओपन कर लिया। चैट ओपन करने के बाद यहाँ पे इसके नेम के ऊपर टैप करके इसके प्रोफाइल में आ जाना है, कुछ इस तरीके से। इसके प्रोफाइल में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे चैट लॉक दिखाई देगा। तो सबसे पहले आपको इसके चैट में लॉक लगा देना है। लॉक लगाने के लिए आपके मोबाइल में फिंगरप्रिंट लॉक लगा हुआ होना चाहिए, यानी कि बायोमेट्रिक इनेबल किया हुआ होना चाहिए। यहाँ से कंटिन्यू करना है। तो यहाँ पे अपने मोबाइल में फिंगरप्रिंट लगा करके कंफर्म कर लेता हूँ। इस तरीके से चैट में लॉक लग जाता है। अब आपको क्या करना है, बैक कर लेना है। बैक करने के बाद अगर आप यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करते हो तो सबसे ऊपर में यहाँ पे आपको चैट वाले सेक्शन में लॉक्ड चैट दिखाई देता है। अब जब ये दिखाई देगा तो लोगों को पता चल ही जाएगा कि आपने किसी ना किसी का चैट यहाँ पे लॉक्ड चैट में रखा हुआ है हाइड करके। अब मुझे ये भी नहीं चाहिए, इसको मैं यहाँ से गायब करना चाहता हूँ। तो इसके लिए सिंपली क्या करना है, इस लॉक्ड चैट के ऊपर टैप करना है मुझे। लॉक्ड चैट को ओपन करने के लिए मैं अपना फिंगरप्रिंट लगा देता हूँ। इस तरीके से मेरा लॉक्ड चैट ओपन हो जाता है। अब मैं यहाँ से इस लॉक्ड चैट को पढ़ तो सकता ही हूँ, हाइड करने के लिए मुझे यहाँ पे ऊपर में ही ये थ्री डॉट दिखाई देता है, इस पे टैप करना है और चैट लॉक सेटिंग ये दिखाई देगा, इस पे टैप करना है। और यहाँ से हाइड लॉक्ड चैट ये दिखाई देगा, इस पे टैप करना है। और यहाँ से ही आप अपने चैट को हाइड करोगे। अभी आप पूरा वीडियो देखते रहिए ताकि आपको सारी चीजें अच्छे से समझ में आ जाए। और यहाँ पे आपको अब एक कोड सेट करना होगा, कोड क्रिएट करना होगा, इस पे टैप करना है। जो भी कोड आप क्रिएट करना चाहते हो यानी कि पासवर्ड, वो आपको इंटर कर देना है। यही कोड या फिर पासवर्ड जो भी आप कह लो, उसी को आप यूज करोगे इस पर्सन के साथ चैट को ओपन करने के लिए, लॉक्ड चैट को ओपन करने के लिए। मैं यहाँ पे एग्जांपल के लिए कोई भी एक पासवर्ड सेट कर लेता हूँ। डेमो के लिए मैंने एक कोड इंटर कर दिया है, सेम कोड री इंटर करके कंफर्म कर लेना है और डन कर देना है। इस तरीके से secret code ऑन हो चुका है और हाइड लॉक्ड चैट ये भी ऑन हो चुका है। अब मैं अगर यहाँ से बैक करता हूँ, अगेन बैक करता हूँ, तो आप देख सकते हो लॉक्ड चैट वाला ये फोल्डर यहाँ से चैट वाले लिस्ट में से गायब हो चुका है। अब मुझे पर्सन का चैट देखना हुआ तो यहाँ पे चैट वाले सेक्शन में आने के बाद ही ऊपर में सर्च का आइकन दिखाई देता है। इस पे टैप करके जो कि मैंने पासवर्ड सेट किया था, secret code सेट किया था, वो एंटर करके चैट को ढूंढ सकता हूँ। देख सकते हो जैसे ही मैंने वो कोड इंटर किया, पासवर्ड इंटर किया, लॉक्ड चैट मुझे दिख जाता है, इस पर टैप करना है और यहाँ से अब मैं पर्सन के चैट को ओपन कर सकता हूँ।